नमस्कार, मैं हूं अवंतिका यादव और स्वागत है आपका narayan bhavisya vani में। आज हम बात करेंगे दुआ और बद्दुआ के बारे में कि क्या माता-पिता की बद्दुआ वाकई में लगती है या फिर जो दुआएं जो दी जाती हैं हमारे बड़े बुजुर्गों की ओर से, क्या वो वाकई में काम आती हैं। इस सभी के बारे में हम आज बात करेंगे। साथ ही श्राप क्या वाकई में लगता है, जिस तरह से कहा जाता है कि श्राप दे दिया जाता है और नुकसान उसका हो जाता है, क्या ये वाकई में असर करता है? ये सभी चीजें हम आज जानेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं आचार्य नमो नारायण जी। स्वागत है सर खबरें अभी तक पर नारायण भविष्यवाणी में।
नमो नारायण देवी
और सबसे पहले आपसे यही जानना चाहेंगे कि दुआ और बद्दुआ की जिस तरह से बातें की जाती है, क्या वाकई में इनका असर होता है?
जी जी देवी जी, इसके अंदर सबसे मेन चीज़ कहूँगा, नमो नारायण मित्रों सबसे पहले, और आप सभी का स्वागत है। मित्रों बात करूंगा आज माता पिता के ऊपर, बात करूंगा आज आपकी जन्म लगन कुंडली में क्या सच्ची में श्राप योग है। बहुत सारे मित्र कहते हैं नारायण जी हमने तो बड़ी सेवा की माता पिता की, हमें फल नहीं मिला। बहुत सारे लोग कहते हैं कि गुरुजी हमारे से जाने अनजाने में माता पिता का जो है अपमान हो गया। माता पिता भगवान का रूप होते हैं मित्रों। अगर जन्म लगन कुंडली के अंदर दसवां घर जो टेंथ हाउस है, जो फादर का कारक है, पिता का जो कारक है, पिता के दसवें घर के अंदर यदि आपके पाप ग्रह ज्यादा बैठ गए और आपके यदि नीच ग्रह बैठ गए और ऊपर से आपने माता पिता से श्राप ले लिया, माता पिता का दिल दुखा दिया, अपमान कर दिया आपने, उनके साथ आपने गलत व्यवहार किया, तो, तो दसवां घर है जो टेंथ हाउस है वो आपका खराब हो जाएगा। इसी तरीके से दोस्तों जो चौथा हाउस है कुंडली में, जो फोर्थ हाउस है, फोर्थ हाउस की सबसे खूबी क्या होती है, वो माता का स्थान होता है दोस्तों। और माता चौथे घर से, चौथा घर कुंडली में फोर्थ हाउस, प्रॉपर्टी, हाउस, जमीन, जायदाद, लग्जरी लाइफ, गाड़ी और आपकी विदेश यात्राएं और आपका टूर एंड ट्रेवल, ये सारी चीजें फोर्थ हाउस में, प्लस आपकी माता का सुख। तो दोस्तों यदि चौथे घर में पाप ग्रह बैठ गए, दसवें ग्रह में, दसवें हाउस के अंदर यदि पाप ग्रह बैठ गए, तो ये सारी चीजें क्या है, कहीं ना कहीं आपको परेशान करती हैं। और इसका उपाय क्या है, माता पिता। आप एक हजार उपाय कर लो, दूसरे एक हजार, एक हजार नहीं एक लाख उपाय कर लो, पर दोस्तों यदि जिस इंसान का माता पिता यदि दुखी है, जिस इंसान के माता पिता की आत्मा से श्राप निकल रहा है, कारण क्या दोस्तों, उसका जीवन में कभी भला हो ही नहीं सकता। आप मतलब जोर लगा लो जीवन का, क्योंकि दोस्तों मैं सभी माता पिता को प्रणाम करके एक बात बोलता हूं, माता पिता देखिए गणेश भगवान, गणेश भगवान ने सबसे पहले क्या किया, माता पिता की परिक्रमा ही तो की थी ना। उन्होंने कहा कि भाई जो भगवान शंकर ने, माँ पार्वती ने कहा कि भाई जो सबसे छोटा बड़ा भाई था ना, भगवान गणेश जी के एक भाई थे बड़े बड़े एक थे छोटे, वो बोले मैं बड़ा, वो कहता मैं बड़ा। बोले चलो ठीक है, जो सबसे बुद्धिमान होगा वो बड़ा होगा, चलो सारी धरती की परिक्रमा करके आओ। अब गणेश महाराज ने क्या किया, माता पिता की तीन परिक्रमा करी, बोले जी तीन राउंड हो गए मेरे तो पूरे संसार के।
और कार्तिकेय जी महाराज चले गए मोर पे बैठ के। तो दोस्तों ये पॉइंट क्या है, समझने वाली बात है। माता पिता उसके अंदर पूरा ब्रह्मांड है, पूरी पावर, पूरा यूनिवर्स जो है वो माँ बाप के अंदर है। यदि आपने माँ बाप को खुश कर लिया ना, आपको कोई ग्रहों का उपाय करने की जरूरत नहीं है दोस्तों।
जी, और चलिए इसी बीच हमारे साथ कुरुक्षेत्र से एक दर्शक पराग फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। स्वागत है पराग, सवाल पूछिए अपना।
नमस्कार जी।
जी नमस्कार।
नमस्कार नारायण जी,
मैं हंसराज शर्मा बोल रहा जी।
जी बोलिए।
मेरा भाई के बारे में पूछना जी, पंद्रह बारह अस्सी जन्मदिन है जी।
हम्म
नाम बताइए भाई का।
जिया लाल जी।
एक से दस के बीच में नंबर बोलिए मित्र कोई भी।
एक से दस तक जी।
जी,
नौ बोल लिया जी।
क्या जानना चाहते हैं आप भाई के लिए?
भाई के लिए जानना चाहता हूँ जी, बिजनेस में घाटा है रहा, काम नहीं चल रहा पूरा।
अभी क्या कर रहे हैं काम?
मधुमक्खी का काम कर रहा जी, शहद का।
शहद का काम, मीठा काम, बहुत सुंदर, बिल्कुल ना घबराएं। नौ नंबर मंगल महाराज, अरे क्या बात है नारायण। सच्ची मैं एक बात हमेशा कहता हूं मित्रों, जो आप नंबर बोलते हो, रंग बोलते हो, फूल, फ्लावर, पुष्प, जो मैं पूछता हूं वो आप बोलते हो, इन सब का कनेक्शन आपके डायरेक्ट कुंडली से है। आपकी कुंडली नहीं भी है तो चिंता करने की कोई बात नहीं दोस्तों। मित्र बात करूंगा आपके व्यापार की, व्यापार चलेगा मित्र, इसके साथ में आपने थोड़ा काम और भी जोड़ लीजिए, नए काम की तरफ थोड़ा ध्यान दीजिए मित्र, कुछ और इस काम को थोड़ा बढ़ाने की तरफ सोचिए, इसकी ट्रेडिंग करें, एक जगह से ले दूसरी जगह दे, मैन्युफैक्चरिंग का काम थोड़ा सा अवॉइड कीजिए। इसका डायरेक्ट आप जो है ना, इसका मेन काम एक जगह से लिया दूसरी जगह दिया, जितना ट्रेडिंग करेंगे उतना ज्यादा मित्र आपको लाभ होगा। उपाय के तौर पे लाल गुड़ मंगलवार के दिन दान कर दीजिए और एक शहद की बोतल मंदिर में दान कर दीजिए मित्र, मंगलवार को कल्याण होगा आपका। नमो नारायण
जी, बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए। अगले दर्शक हमारे साथ कुलदीप गुरुग्राम से फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। स्वागत है कुलदीप नारायण भविष्यवाणी में, सवाल पूछिए अपना। कुलदीप सुन पा रहे हैं आप? कुलदीप, चलिए संपर्क शायद टूट गया है, एक बार फिर से जुड़ने का प्रयास कीजिएगा। आप सभी हमारे साथ जुड़ सकते हैं, नंबर्स हमारे लगातार टीवी स्क्रीन पर आपके फ्लैश हो रहे हैं, उन नंबर्स पर कॉल कीजिए। और आप अगर कोई सवाल है, मन में संदेह है, या फिर आप दुआ बदुआ को लेकर कोई सवाल यहाँ करना चाहते हैं नारायण जी से, तो आप यहाँ कर सकते हैं, फोन कर सकते हैं, हमारे साथ जुड़ सकते हैं कार्यक्रम में। इसके अलावा व्हाट्सएप नंबर भी हमारा लगातार फ्लैश हो रहा है, जिस पर आप कॉल कर सकते हैं और साथ ही उसके माध्यम से आप जुड़ सकते हैं इस कार्यक्रम के बाद भी। तो हम बात कर रहे थे जिस तरह से कि दुआ बद्दुआ को लेकर।
जी। दुआ बदुआ इसमें क्या है देवी जी, सबसे खास बात मैं कह, हमेशा कहता हूँ, देखो अब श्रवण थे, बहुत सारे मित्र, बहुत सारे कुछ ऐसे बेचारे दुखी लोग भी आते हैं, नेगेटिव इंसान भी आते हैं बड़े सारे। अब वो कहते हैं गुरुजी श्रवण ने तो बड़ी सेवा करी थी माता पिता की, उसको क्या मिला?
हम्म।
और दशरथ के बेटे भगवान राम, उन्होंने भी माता पिता की सेवा की थी, उनको देखो क्या मिला। अरे दोस्तों मैं उनसे ये कहूंगा कि आपकी सोच उस लेवल पे जा ही नहीं रही जो आप सोच रहे कि श्रवण, श्रवण तो अमर हो गया भाई। माता पिता को अगर उन्होंने सेवा की थी तो आज श्रवण का नाम है इतिहास में। और दूसरा, भगवान राम जिनके नाम से आज इतने बड़े त्योहार मनाए जाते हैं, इतनी बड़ी बड़ी मतलब उनकी, उनकी जो है ना, उनका नाम लेकर के लोग जो है कस्में खाते हैं, आज वो भगवान राम कितने अमर हो गए। और वो भगवान दोस्तों, माता पिता की सेवा कभी निष्फल नहीं जाती।
जी।
माता पिता के चरणों में डायरेक्ट, अब सुनो, शनि का स्थान कहां पे है पता है आपको? माता पिता के चरणों में डायरेक्ट शनि का स्थान है। माता पिता के जिसने चरण छू लिए, मैं दावे से कहता हूं गारंटीड, उस इंसान का शनि कभी खराब हो ही नहीं सकता दोस्तों।
जी।
इसलिए माता पिता की सेवा बिल्कुल इग्नोर ना करें। और जाने अनजाने में यदि आपसे कोई पाप हो गया, गुनाह हो गया, इसके लिए मैं बताऊंगा एक आपको महा उपाय। वो महा उपाय भी करना दोस्तों, वो पश्चाताप करना, वो महा उपाय करना, जो माता पिता का श्राप है, जो दुखती आत्मा से उन्होंने आपको कभी श्राप दिया है, किसी बड़े बुजुर्ग ने श्राप दिया, तो दोस्तों वो खत्म हो जाएगा।
जी।
मैं ऐसा विश्वास के साथ कह सकता हूं, मुझे ऐसा लगता है मित्रों।
हम्म।
तो आपने ये पूरा कार्यक्रम के अंदर आपका माता पिता से संबंधित अगर कोई श्राप से संबंधित, दुआ बद्दुआ से संबंधित यदि कोई प्रश्न है मित्रों, आप मुझसे अभी संपर्क कर सकते हो।
जी। तो महा उपाय भी हम आपको बताएंगे, कार्यक्रम आप देखते रहिए, आपको कार्यक्रम के अंत में महा उपाय जरूर बताया जाएगा।
जी
और इसी बीच हमारे साथ विनोद शिमला से अगले दर्शक फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। स्वागत है विनोद जी नारायण भविष्यवाणी में, सवाल पूछिए अपना।
पंडित जी नमस्कार।
नमस्कार नारायण जी।
पंडित जी मैं अपने भाई के बारे में जानना चाहूंगा। उनका डेट ऑफ बर्थ है चौबीस नौ उन्नीस सौ चौहत्तर।
जी।
तो उनके एक तो स्वास्थ्य के बारे में जानना चाहूंगा और आज नाम प्रमोद।
नाम बताइए मित्र उनका। प्रमोद जी स्वास्थ्य के बारे में जानना चाहेंगे। एक से लेके सौ के बीच में कोई नंबर बोलिए मित्र जल्दी से।
अठासी। Eighty six eighty six eighty six eighty six छियासी छियासी एटी सिक्स।
अट्ठासी डबल एट, क्या बात है Narayan ji. eighty छियासी एटी सिक्स, ओके नारायण जी। शनि, क्या बात है, शनि साथ जुड़ गए। छह अंक शुक्र का, शुक्र भी साथ जुड़ गए। बिल्कुल मित्र ना घबराएं, थोड़ी एलर्जिकल प्रॉब्लम इनको हो सकती है, थोड़ा सा इनको थोड़ा समय लगेगा मित्र, अभी ठीक हो जाएंगे, बिल्कुल घबराए ना। इनके वजन के बराबर का हरा चारा आप एक वर्ष तक हर शनिवार और हर शुक्रवार गौशाला में डालो, गारंटेड नारायण जी रिजल्ट मिलेगा आपको। आप बोलोगे कि नारायण जी वाकई में हमारा शनि और हमारा बुध दो ही ग्रह खराब थे, पूरी कुंडली जहां मर्जी रिसर्च करवा लेना, उसके अंदर ये दो ही चीजें खराब मिलेंगी आपको। और इन दो ग्रहों का एक ही महा उपाय है आपके लिए दोस्त, खास करके आप हर शनिवार हर शुक्रवार वजन के बराबर का चारा डलवाओ, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। नमो नारायण मित्र, नमो नारायण।
बहुत शुक्रिया विनोद जी जुड़ने के लिए। तो महा उपाय हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले एक और दर्शक हंसराज हमारे साथ पानीपत से फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। स्वागत है हंसराज जी नारायण भविष्यवाणी में, सवाल पूछिए अपना।
राम राम गुरु जी।
राम राम जी, राम राम हंसराज जी।
जी मैं छोले भटूरों का काम करता हूँ।
हेलो।
किन चीजों का करते हैं?
छोले भटूरों का जी।
जी बताइए
मैं जब भी दो तीन महीने लगातार काम करता हूँ, मेरे शरीर में कोई ना कोई दिक्कत परेशानी हो जाती है, फिर मेरा पाँच सात महीने फिर मेरा काम रुक जाता है। जो मेरा पैसा कमाया होता है वो सारा ऐसे अलग चला जाता है।
मित्र, कोई भी एक रंग का नाम बताइए, कोई भी कलर बताइए, एक रंग का नाम,
हाँ जी,
कोई भी रंग का नाम बताइए।
रंग
अपने टीवी के वॉल्यूम भी कम कर लीजिए मित्र जरा।
जी हमारी लाइट ही नहीं है जी, मोबाइल पे बात हो रही है जी।
जी कलर बताइए कोई भी मित्र।
हाँ जी, गुलाब,
हाँ जी,
गुलाब,
रंग का नाम बताइए मित्र, रंग।
नीला रंग जी।
नीला रंग, बिल्कुल ना घबराएं, थोड़ा सा राहु महाराज का उपाय करके आओ मित्र, काम चल पड़ेगा आपका सौ प्रतिशत और बिल्कुल सही चल पड़ेगा। करना क्या है, आपके पुराने जूते चप्पल जो घर में पड़े हैं, जो आप कभी यूज नहीं करते, वो बाहर दे दो, सबको बांट दो, दान में दे दो, किसी जरूरतमंद के काम आ जाएंगे और आपके राहु महाराज ठीक हो जाएंगे। घर में बुजुर्ग है, माता पिता हैं, यदि उनके चरणों को एक बार मेरे कहने से सच्चे मन से थोड़ा सा गंगा जल और थोड़ा सा दूध मिक्स करके दो दो चम्मच उनके चरणों को डाल करके धो दीजिए मित्र, और उनसे आशीर्वाद ले लो। घर में बुजुर्ग नहीं है अगर आपके, आप पड़ोस के कोई बुजुर्ग के पास जाइए, उनसे निवेदन कीजिए, उनके चरणों को आप धो करके नमस्कार कीजिए, राहु महाराज हंड्रेड परसेंट ठीक होंगे और आपका जो काम है दिन दुगनी रात चौगुनी बहुत ज्यादा बरकत मिलेगी मित्र, कामयाब हो जाएंगे आप। नमो नारायण मित्र।
और इसके साथ ही संदीप हमारे साथ अगले दर्शक इटावा से फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। स्वागत है संदीप नारायण भविष्यवाणी में, सवाल पूछिए अपना।
जी मैम, व्यापार के लिए मुझे पूछना था आचार्य जी से।
जी जी सवाल कीजिए।
व्यापार के लिए डेट ऑफ बर्थ आपको बताऊं?
नाम बताइए मित्र आपका,
संदीप, संदीप गुप्ता।
पूरा नाम बताइए मित्र, पूरा नाम।
संदीप गुप्ता जी,
संदीप गुप्ता जी। कहाँ से बात कर रहे हैं गुप्ता जी?
इटावा से।
इटावा से। बोलिए क्या जानना चाहेंगे आप
व्यापार के लिए पूछना था मुझे।
व्यापार के लिए मित्र? एक से लेकर के दस के बीच में कोई नंबर बताइए मित्र।
जी। तीन।
एक फूल का नाम बोलिए कोई भी,
गुलाब,
कोई भी देवी देवताओं का नाम बोलिए मित्र जल्दी से।
हनुमान जी।
हनुमान जी। मित्र नजर लगी हुई है आपके और कोई कारण नहीं है, काम दौड़ेगा चलेगा और इतना शानदार चलेगा गुप्ता जी, समय नहीं होगा आपके पास एक मिनट का खाना खाने का भी, ऐसा ऐसा समय भी आपका आने वाला है।
जी जी जी।
थोड़ा सा थोड़ा सा नजर उतार लो, नजर का कोई पक्का इलाज कर लो, ना मिले तो आप हमसे संपर्क करो, हम बताएंगे आपको और भी कोई स्पेशल उपाय। आपने मित्र अपनी नजर उतारनी है, उसके अलावा कुछ नहीं करना, काम दौड़ेगा, आपके नजर हाई लगी हुई है, टोक लगी हुई है मित्रों, और कोई कारण नहीं। स्टार बहुत अच्छे हैं, आगे बढ़ने वाले हैं, रिलेशन बहुत आपके हाई लेवल के लिंक लग रहे हैं मुझे, और मुझे लग रहे हैं कि आपके पास बुध बहुत अच्छा है, आपके ऊपर भगवान की कृपा भी बहुत है। ऐसी बात नहीं, अच्छे अच्छे लोग जुड़ रहे हैं आपके साथ में मित्र, ना घबराएं, नजर उतारें, ठीक हो जाएगा मित्र। नमो नारायण, नमो नारायण।
और कुलदीप हमारे साथ गुरुग्राम से अगले दर्शक फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। स्वागत है कुलदीप नारायण भविष्यवाणी में, सवाल कीजिए अपना।
जी, कुलदीप शर्मा बात कर रहा हूँ गुड़गांव से।
जी बताइए नारायण जी।
जी, मैं आपसे ये जानना चाह रहा था कि जो मतलब बच्चे होते हैं, जो बच्चे पैदा होते हैं, क्या मतलब उनकी जन्म का जो समय होता है उसके अंदर क्या कुछ माँ बाप के भी कुछ दोष कर्ण आते हैं क्या साथ में?
जी बिल्कुल साहब, माता पिता के देखो कर्मों का कहीं ना कहीं फल बच्चों की कुंडली में भी तो रहता ही है, ऐसी बात नहीं है। और दूसरी बात यह है दोस्त कि जो माता पिता ने तपस्या की होती है किसी भी प्रकार की, वो भी संतान की कुंडली में आती है।
जी। जी।
देखो एक सिक्के के दो पहलू हैं, बच्चा जो है वो माता पिता के बिना अधूरा है और माता पिता बच्चे के बिना अधूरे हैं मित्र। क्योंकि जो माता पिता ने अच्छे कर्म किए हैं तो वो बच्चे की कुंडली में जरूर आएंगे।
जी।
जो भी कर्म किए हुए वो बच्चे की कुंडली में, आपका जो प्रश्न है बिल्कुल वाजिब है, जरूर आएंगे।
बहुत शुक्रिया कुलदीप जुड़ने के लिए।
नमो नारायण
अगले दर्शक हमारे साथ बरेली से अरविंद फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। स्वागत है अरविंद नारायण भविष्यवाणी में, सवाल कीजिए अपना। चलिए संपर्क टूट गया है, एक बार फिर से जुड़ने का प्रयास कीजिएगा। आपका जो भी सवाल है उसका जरूर यहाँ पर हल निकालने की कोशिश की जाएगी। तो बद्दुआ की बात आपने की नारायण जी, लेकिन क्या दुआएं जो देते हैं बड़े बुजुर्ग, उनका कितना प्रभाव रहता है?
जी। अब देवी जी देखिए, दुआ और बदुआ की बात करूं, अब एक माँ है, अपने बच्चे को वो, वो अब गाली दे रही है, डांट दे रही है, पूरा जोर से डांट रही है, भिखारी बनेगा तू बड़ा होके, पढ़ ले।
हम्म हम्म
अब वो बदुआ नहीं है, वो जो माँ ने उसके भले के लिए बोला है उसको आप बदुआ नहीं समझेंगे, वो दुआ है एक्चुअली, वो बच्चे को पढ़ाना चाह रही है, बच्चे का भला करना चाह रही है।
हम्म हम्म हम्म
आप उसको मान के चलिए कि माँ ने वो आपके लिए भगवान से वरदान मांग लिया, समझ लीजिए।
हम्म
माँ ने जो आपको गाली दी है वो भी वरदान का रूप होगा आपके लिए। लेकिन एक होता है दोस्तों, यदि आपने माँ ने कोई बात चीज मांगी आपसे और आपने माँ का अपमान किया, कोई बात नहीं, दोबारा फिर किया, कोई बात, तीसरी बार फिर किया, वो जो माँ के अंदर से जो आवाज आएगी ना फिर कि जैसे तू मुझे तरसा रहा है, अब कोई भी श्राप बोला, वो श्राप दोस्तों आपको तंग करेगा आगे जाकर के, संतान के रूप में, बीमारियों के रूप में, बिजनेस के रूप में। तड़फ जाता है आदमी, कीड़े पड़ जाते हैं उस इंसान के जिसने माता पिता का दिल दुखाया होता है दोस्तों। क्योंकि माता पिता का श्राप, मैं विश्वास से कहता हूं हमेशा हंड्रेड परसेंट माता पिता का श्राप भगवान से ज्यादा पावरफुल होता है और माता पिता की दुआ भगवान से हंड्रेड टाइम ज्यादा पावरफुल होती है। आप रिकॉर्ड उठा लो, महाभारत का उठा के देख लो, रामायण का उठा के देख लो, कृष्ण भगवान के समय का उठा के देख लो, और उससे पुराने में चले जाओ, भगवान राम के समय में चले जाओ, और भी उससे पीछे चले जाओ दोस्तों, गणेश जी के समय में चले जाओ, हर एक पुराने ग्रंथ के अंदर माता पिता की पावर सबसे ज्यादा बताई गई है मित्रों।
अगले दर्शक गुरदीप हमारे साथ शिमला से फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। स्वागत है गुरदीप नारायण भविष्यवाणी में, सवाल कीजिए अपना।
नमस्कार पंडित जी।
जी नमस्कार देवी जी,
गुरदीप बात कर रही हूँ जी शिमला से।
बताइए गुरदीप जी, नारायण भविष्यवाणी में स्वागत है आपका।
सर मुझे अपने विवाह के बारे में पता करना था कि विवाह मेरा कब तक हो पाएगा।
डेट ऑफ बर्थ बोलिए देवी जी।
First July 1989।
Very good. एक कोई भी फूल का नाम बोलिए अच्छा सा।
कमल,
कमल, क्या बात है। कोई रंग का नाम बताइए देवी जी।
गुलाबी।
गुलाबी, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। चिंता ना करें, बहुत लग्जरियस लाइफ में आपको बहुत लग्जरी वाले आपके पति मिलेंगे, आपको बहुत अच्छा इंसान आपके जीवन में जीवन साथी बनने जा रहा है बहुत जल्दी। दूसरी बात देवी जी, जितना हम समझ पा रहे हैं,
हाँ जी।
बहुत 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 बड़े घर का रिश्ता भी आ सकता है आपके लिए, और बड़े घर को भी छोड़ दीजिए, कोई बात नहीं, पति ऐसा मिलेगा जो आपको हथेली पे बिठा के रखेगा, इतना प्रेम करने वाले पति मिलेंगे आपको। उपाय क्या कर सकती हैं आप? आपने क्या करना है, गुलाबी रंग का एक कपड़ा लेना है, माँ देवी के मंदिर में जाकर के सच्ची श्रद्धा से चढ़ा के आना है, प्रार्थना करना है बस, और कुछ नहीं करना। थोड़ा इंतजार कीजिए, अगले दो तीन महीने देखिए चमत्कार देवी जी। नमो नारायण देवी जी।
और अगले दर्शक इटावा से शलाखा हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। स्वागत है शलाखा नारायण भविष्यवाणी में, सवाल कीजिए अपना।
आ, जी गुरुजी, मुझे जानना था कि मेरे पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में क्या प्रॉब्लम्स हैं और कैसे सॉल्व हो सकती है।
देवी जी नाम बताइए, पूरा नाम आपका।
शिलाखा गुप्ता।
जी शिलाखा जी, कोई भी एक प्रश्न कीजिए आप।
आ, सर मुझे जानना है कि मेरी पर्सनल लाइफ और मेरे प्रोफेशनल लाइफ में क्या चेंजेस आ सकते हैं, मतलब काफी प्रॉब्लम्स चल रही हैं।
जी एक से लेकर सौ के बीच में नंबर बोलिए देवी जी, कोई
एक से लेके
सौ के बीच में कोई नंबर बोलिए।
पंद्रह।
एक कोई भी भगवान का नाम बोलिए, देवी देवताओं का।
शिव जी।
शिव जी, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। बिल्कुल ना घबराएं देवी जी, बिल्कुल ना घबराएं। समय अभी थोड़ा कठिन वाला जरूर चल रहा है, थोड़ी परेशानियां हैं, कंफ्यूजन है, डबल माइंड हो रही है, डिसीजन नहीं ले पा रही हैं, थोड़ी सी अभी रास्ते डबल डबल नजर आ रहे हैं, हर चीज में डबल रास्ते नजर आ रहे हैं आपको अभी।
जी।
आप बिल्कुल ना घबराएं, आने वाला समय ठीक होगा।
जी।
थोड़ा सा अभी प्रोफेशनल लाइफ की बात करूं तो जो चल रही है आप उसी में रहें, बिल्कुल चेंज करने की ना सोचें, फंस जाएंगी, परेशानी में पड़ जाएंगी आप। और पर्सनल लाइफ की बात करूं तो ये आपके हाथ में है, थोड़ी मेहनत कीजिए, अपने संबंध को बचा करके रखिए, वही आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय के तौर पे देवी जी घी का दान कीजिए माँ देवी के मंदिर में जोत जलाने के लिए, एक वर्ष तक कल्याण होगा देवी जी आपका। नमो नारायण, नमो नारायण।
और अगले दर्शक नरेंद्र हमारे साथ अंबाला से फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। स्वागत है आपका नारायण भविष्यवाणी में, सवाल कीजिए अपना।
नमस्कार प्यार किया जी।
जी नमस्कार नारायण जी।
महेंद्र सिंह बोल रहा जी।
जी बताइए सिंह साहब, क्या जानना चाहेंगे?
कर्ज बहुत चल रहा जी, कर्ज।
बिल्कुल ना घबराएं, कोई भी एक फूल का नाम बताएं।
है जी।
बिल्कुल ना घबराएं, कोई भी एक फूल का नाम बताएं।
गुलाब।
गुलाब, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। बिल्कुल ना घबराएं, आपका कर्ज बिल्कुल उतरेगा, हंड्रेड परसेंट उतरेगा। अभी थोड़ा सा समय लग रहा है, लगेगा अभी थोड़ा और समय भी। अभी मेहनत कीजिए, एनर्जी के साथ फोकस कीजिए, एनर्जी डाइवर्ट हो रही है आपकी, और कुछ नहीं है।
हाँ जी।
घर में जो बड़े बुजुर्ग हैं उनकी सेवा कीजिए, नहीं है तो पड़ोस के माता पिता बुजुर्ग की सेवा कीजिए, रिश्तेदारी में कोई बुजुर्ग है उनकी सेवा कीजिए। आपका बृहस्पति खराब है, एक पेड़ लगा देना पीपल का और बुजुर्ग माता पिता की सेवा कर लेना। और आपकी एनर्जी, मैं फिर कह रहा हूँ, डाइवर्ट हो रही है, ध्यान डाइवर्ट हो रहा है गलत चीजों में, कभी लेफ्ट कभी राइट। अपने काम पे अच्छे से फोकस करो, काम आपका दौड़ेगा, कर्ज उतर जाएगा आपका। नमो नारायण मित्र, नमो नारायण।
नमो नारायण, नमो नारायण जी।
और चलिए कार्यक्रम में हमें समय और आगे इजाजत नहीं दे रहा है कार्यक्रम को आगे बढ़ाने की। इससे पहले कि हम यहाँ पर सभी से विदा लें, हम चाहेंगे कि महा उपाय जो है दुआ बद्दुआ को लेकर वो आप सभी को बताएं।
जी दोस्तों, दुआ और बदुआ की बात करूंगा फिर दोबारा से आपके साथ में। दुआ और बदुआ को कैसे दूर करेंगे, क्योंकि माता पिता का श्राप जिसको लग गया उस इंसान का कभी भला हो नहीं सकता। और जिसने माता पिता को दिल दुखाया, आत्मा दुखाई है, उसका इस दुनिया में वैसे तो कोई इलाज नहीं है। फिर भी दोस्तों इस संसार में मैं एक महा उपाय बताने जा रहा हूं। अगर आपने उसका पश्चाताप करना है, किसी का दिल दुखाया, माता पिता का दिल दुखाया, चीटिंग की आपने, अपने माँ बाप से चीटिंग की, आपको भगवान वैसे तो नहीं बख्शेंगे, आपको माता पिता का श्राप लगता ही लगता है। लेकिन फिर भी, फिर भी दोस्तों एक छोटा सा उपाय बताऊंगा, वो उपाय आप करेंगे तो शायद आपका कल्याण हो जाए उस उपाय से। और ऐसा मेरा विश्वास है, यदि आप मन से करेंगे, पश्चाताप करके करेंगे, तो दोस्तों इस उपाय को करने मात्र से आपका जरूर कल्याण होगा। उपाय क्या है? यदि आपने गलती से किसी का दिल दुखाया, आत्मा दुखाई, किसी का साथ में आपने धोखा किया, चीटिंग की है, और अगर आपने माता पिता के साथ में खास करके चीटिंग किया दोस्तों, या उनका दिल दुखाया, उनकी, उनका श्राप लगा आपको, उपाय क्या करेंगे? सबसे सबसे पावरफुल इस संसार में है गौ माता। गौ माता के कान में जाकर के बोले, है गौ माता, मैंने इससे धोखा किया, उनसे चीटिंग की, मुझे माफ करना, मेरा मैसेज उन तक पहुंचाना। यदि वो संसार में जिंदा है तो डायरेक्ट उनके पास जाना, उनके पैर धोना, उनके पैर धो करके जो गंगा जल अमृत बनेगा उसको पीना या उसे स्नान करना मित्रों। दूसरा मित्र, माता पिता संसार में नहीं है तो आपने क्या करना है, गौ माता के कान के अंदर बोलना है और अपनी माफी मांगनी है, वहां पर अपनी अरदास करनी है सच्चे मन से। ऐसा उपाय आप हर सोमवार के दिन या हर शुक्रवार या हर वीरवार के दिन जाके कर सकते हैं। दूसरा उपाय क्या है, श्राप से, बद्दुआ से मुक्ति पाने के लिए दोस्तों, आपने पीपल के पेड़ लगाने हैं दोस्तों, जितने साल की आपकी उम्र होगी, 40 साल के होगे तो 40 पीपल के पेड़ लगा दो। और तीसरा दोस्तों आपने क्या करना है, तुलसी के पेड़ के आगे बैठ करके रोज एक गायत्री मंत्र का जाप करें 7 दिन लगातार, और तुलसी माता को प्रार्थना कर रहे हैं, तुलसी माता मेरी गलती हो गई है, मुझे उससे मुक्ति दिलवाएं, इस श्राप से मुक्ति दिलवाएं। दोस्तों अगर ये महा उपाय आप करेंगे तो श्राप से मुक्ति पाने का जरूर रास्ता मिलेगा और जीवन में सुख शांति बरसेगी, कल्याण होगा दोस्तों आपका। नमो नारायण मित्र, नमो नारायण जी
तो चलिए महा उपाय आप अवश्य करें, आपका अवश्य ही कल्याण होगा। बहुत शुक्रिया नारायण जी आज बताने के लिए कि किस तरह से दुआ और बद्दुआ का असर रहता है और कैसे इससे बचा जाए अगर बद्दुआएं आपको लगी हैं तो।
जी जी नमस्कार,
ये महा उपाय आप करें, आपका अवश्य ही कल्याण होगा। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार।
नमो नारायण जी, नमो नारायण।